हाँ हच्छा था सुमन मैंना ओफिस जा रहा हूँ तुम अपना सारा काम निफ्टा लेना और तुम गल्चे ले जाना ठीक है ठीक है? ठीक है ठीक है हाई बेदी क्यासे हो? हाँ मैं ठीक है तुम मैं पता है घर में कोई निए जल्दी से आजाओ हाँ मैं तुमारा वेट करें अच्छा तो मेरे पीट पीछे ये सब कर रही है इसका मतलब मेरा शक बिल्कुल सही था अच्छा लाए चाहिए वैसे सुमन तुम्हें ठीक से पता कर लिया ना घर में कोई है तो नहीं ना नहीं नहीं कोई नहीं नहीं पापड चले गए ड्यूटी और मॉम्मी मासी के घर देंगे यह तो बहुत अच्छी बात है कि घर पर कोई भी नहीं है हम दोनों कम से कम ताइम तो मिला यार मैं कैसो रहा था कि हम कब तक ऐसे चुप चुप के मिलते रहेंगे तुम अपने घर पर बात कर लो हमारे लिए अरे यार मैं तो बात करना चाहती हूँ देखो जैसी मौका मिलेगा मैं बता दूँगे बस मुझे मौका नहीं मिल रहा कि ममी पापा कब साथ हो और मैं बता पाओ जैसी मौका मिलेगा मैं हमसे बात कर लो अच्छा यह सब छोड़ो थी पताओ कल मीना बर्डे तुम्ह यह हो ना ऐसे तुम्हें बात बता हूं हाँ बताओ ना एक मिनुट हालो था काम हो गया हाँ हो गया और चावी? हाँ, हाँ, चावी भी दे दी थी मैंने ठीक है अरे सुमन, चावी कोई सी? अवो, कुछ नहीं, चावी वो क्या है ना नेबर है तो उनकी ने चावी दी थी काड को देने के लिए वो ही देनी थी बस, दे दी अच्छा आजा आप यह सब छोड़ो तुम कुछ बोले वाले थे बोलो ना वह मैं यह बोलने वाला था कि मैंने अपने और तुमारे बारे में अपने अपने घर पर बता दिया है बस यार अब जन्डी से तुम भी अपने घर बता दो हम दोने के बारे में आप उसigos नहीं जहता, हाँ, हाँ, बता दुँँगे, जैसी मोका लगेगा, बता दुँगे, ठीक है, और मैंने ना, सब और प्लन कर लिया है, कि हमें शादी कैसे करनी है, कहां करनी है, हणिवून कहां मनाना है, तो पूने उटी नाम सुना है? बहुत ही ब्यूटिफुल जगा है मैं तुम्हें हनीमून पर वहां लेकर जाओंगा साब आप यहाँ अरे सुमन तुम इसे साब की बोल रही हो परमिश्ट चुप करो तुम अब कोई फाइदा नहीं इसे चुप करानेगा मुझे पता लग चुका है कि तुम मेरे जाने के बाद ऐसे लड़कों को बुलाती हो और उनको अपने प्यार के जाल में बसा के ऐसे महंगे महंगे गिफ्ट लेती हो अब देखो अब सब कुछ मेरे सामने आ गया है वो भी विद्परूफ अरे सुमन यह तुम्हें कैसे बोल रहा है नोकरामी ब्लैक मेल अब तरी मत कैसे बोलने की आउना तूब अरे परमी शान्त हो जाओ एक काम करो ना तूब मैं तुम्हें पाद में सब कुछ बताती हूँ तुम आपी चले जाओ मैं तुम्हें फोर में सारी चीड़े क्लेर करती हूँ हाँ अरे सुमन क्यों बगारी हो तुम बिचारे को उसको भी तो जानने का हक है कि तुम क्या बुल खिला रही हो हैर भाई तुम ये सब ठोड़ो ये तो सच बताएगी नि मैं ही बता देता हूँ भाई ये जो तुम घर देख रहे हो ना जिसको ये अपना घर बता रही है वो अ प्यार के जाल में फसाती है और उसको जूट बोलती है कि मैं बंगले में रहती हूँ और उसके बाद उनको लूटके किसे दूसरे की तलाश में चले जाती है हां ये काम तो काफी टाइम से कर रही है पर पकड़ी तो आज गई है सुमन क्या बोल रहे तुम मुझे दोखा पुछ वर्बाद हो गया बताओ क्या जट कर रही है कि तुम जूट गोल रही हूं कि सब किसी की प्यार की लाइक सब ना किसी की प्यार किलार करने हो आज के बाद ना मुझे अपनी शकल मत दिखाना बेव फावरत तुम्हें क्या लगा था कि तुम पकड़ी नहीं जाओगी किसी को पता नहीं लगेगा कि तुम यहाँ पर क्या कर रही थी और हाँ देखो हाँ तुम्हारी सच्चाई मेरे सामने आ गई और मुझे पडोसियों नहीं बता दिया था कि तुम मेरे पीट पीछे यहाँ पर लड़कों को बुलाती हो तो मैंने सोचा क्यों ना आज तुम्हें रंगे हाथ पगड़ लू मैंने तो तुम्हें अपना पूरा घर सोप दिया था एक विश्वास किया था तुम पे और तुमने मेरे साथ क्या किया एक काम करो हभी के अभी ना मेरे घर से निकलो मेरे को ना पुलिस को बुलाने के लिए मजबूर मत करो निकलो यहाँ से